आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ तो उसको उसकी Correct Position क्रम अनुसार या विवस्थित रूप में रखने को हम क्या कहते हैं वर्गी करन यहां पर लेख लेते हैं किसी जीव को विवस्थित विवस्थित एवं क्रमा अनुसार एवं क्रमा नुसार रखना क्या कहलाता है हमारा वर्गी करन कहलाता है अब देखते हैं इसके हमें आवशकता क्यों होती है यह आवशक क्यों होता है यह इसलिए होता है कि अगर जैसे दिखें बायो डाइबर्शिटी के कारण या हम यह काई जैब विद्धा के कारण जन्दू और पाद्वों की संख्या क्या है असंक संख्या है लेकिन उनमें भी हम क्या करते हैं कि अगर हम इने वर्गी करत कर देते हैं तो इनके हमें सबसे पहली बात ही हो जाए कि अध्यन में हमें आसानी होती है क्या होती है अध्यन करना आसान हो जाता है इनका ठीक है दूसरा हो जाएगा इसमें कि हम एक जैसी सारी रिख समझना और लचणों वाले गुड़े एक साथ रखते हैं तो इससे हमें क्या होता है जीवों की जीवों के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है यह मतलब कि उनका जैविकास किस तरह से वजीवों के इतिहास का पता लगाना इससे क्या होता है इससे हमें उनकी हम आयू निर्धारण कर सकते हैं क्या कर सकते हैं आयू निर्धारण आसान हो जाता है और आँगे आने वाले समय में हम उनके जैब विकास का अध्यन के दोरान पर हम क्या कर सकते हैं उनका पूर्वानुमान लगा सकते हैं जव विकासी अध्यन के अनुसार जव विकासी अध्यन के अनुसार जव विकासी अध्यन के अनुसार नई प्रजाती का पूर्वा नुमान लगा सकते हैं अब देख लेते हैं तो यह हमारे क्या थे जरूरी हमें वर्गी गरंड क्यों होता है कि आसान बनाता है अध्यान को जीवों की हमें पहचान करना आसान हो जाता है इसलिए हम जीवों को क्या करते हैं वर्गी गरंड करते हैं तो यह था गाईज अमार आज का प्रश्ण आई होगा आपको समझ आया होगा थैंक यू